हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हमारी बग्या दोस्तों आप देखी रहे हैं कि आज मैं फिर से एक ऐसे घर में आ गया हूँ जाके पूरा का पूरा गेंदे से पीछे भरा हुआ है और घर तक आने का ये रास्ता है और इधर गेट के इधर इस तरफ को इनका घर है घर में हलाकी गाजनिंग यहां भी है लेकिन यहां इस सम भी आई हैं उन्से मिलते हैं उनसे बात्चेत करते हुए जो है उनके गाजन को देखते और सापी किस तरीके से वह उसकी देखभाल कर रहे हैं क्या अ कि त्यारी करनी परती है बहुत-बहुत स्वागत है सारामका हमारी यूट्यव चैनल में वह भी बहुत-बहुत से भरावा देखा हूं और खासतर से गेंदया जो है इस समय बहुत ज़्यादा किला हुआ है और जूर जहां से घर में एंटी करने के जगा है तो दूनों तरफ गेंदे बहुत लगे हुए खासतर से इस साइड में तो कब लगाया था यह गेंदया आपने यह अक्टूबर के सब्सक्राइब करेंगे आपका नाम और कहां रहते हैं मेरा नाम मिस्टर महतबराय है मैं पंचननदपूर रहता हूं पंचननदपूर जो कि दिनेश्पूर शेत्र का एक गाउं है उत्राखंड में तो यह गेंदे का ही क्या सबसे ज्यादा शौक है आपको या और वी पु ज्यादा शौक है और फुलो का भी है लेकिन गेंदा मुझे अच्छा लगता ज्यादा मतलब इसलिए पूरा लाइन मैं जहां तक दिखा हूं गेंदे से भर दिया है और बहुत बड़े बड़े गेंदे यहां पर हो रहे हैं सबसे पहले तो यह होता है यह वेराइटी कौ है posibilidadि यह हां जीहां है यह जीहां तो काफी बड़ा ओर यह कर दिम है एक हाई हो सब्सक्राक्राइध और ये और यह जो येलो कलर में है से छोटे होते हैं आप भी आपको दिखांगा ठोड़ी देर में यह जो बीज है कहां से विला था आपको इसका यह वहां से लायता से रिया नरसरी अग्या वहां पर पर हाँ वह भी पंतिनगर का पार्ट है तो वहीं से शुरुवात में लाते हैं और अभी क्या इनी के बीजों से दुबारा बीज तैयार हो जाते हैं या फिर से हर्बर लाना पड़ता है हम तायार करेंगे इसको वीज लेकिन फूल छोटा हो जाता है और वहां से बीज लेंगे ठीट if you just इशाल होई से लेकि लाया आच्छा अक्टुवर में जाते हैं वहीं से ले आते हैं तो यह जितना भी आपने लगाया है तो क्या केवल यही गेंदे का ही लाईते भीज और भी कुछ मिलता है वहाँ पर घंदा काई बीज ले आते हैं और बाकी फौदा बीज हम वहीं से लाते हैं ऐसे ये जैसे आफिने बताया कि आक्क्वर में आपने इसको लगाया था एकवर के फोधे को पौदा डा जाला झी जी जी और इसको यहीं पर जाला था या कही है और नशुek कि ऑफने घर पर जाला था पौद्धा जो तो मिट्टी में क्या-क्या मिलाथेते हैं पौद्धाजट Parlament उसमा थोड़ा गौबर ब anthology मिला दिया उसके बाद में Sonra this चटीर के बाद में उपर से उसके बाद पुवाल होता है दान का को होता है निया के पुवाल उपर से लगा देते हैं और उसके उपर से पानी बीजविच में जाते और ऐसे करके 9 वर तक पौधे निकल जाते हैं घंजी तो पौधें के अंदर से ही क्या पौधे निकलते करके तो इसमें भी आपने गोबर की काद मिला होगी इनकी आरियों में इस समय इस बार नहीं मिला और रेता वगरह भी क्या इसमें मिला था कभी जल पाइब नहीं जल पाए अच्छा और बागे जैसे कोई राशानिक काद बगरह आपने यूस किया अधर लगाने के बार ना यहां पर जो पौदे लग रहा होगा कि एक फूट की दूरी पर यह लग रहा होगा तो दूर भी है कोई-क पास भी होंगे लेकिन जो है यह जैसे से कंद अब तक बने रहेंगे अब यह मार्च महिने क्वेश्च मेर्च मेड़ को गई यह माई तक रह जाएंगे तो उस समय तक यह अभी चलते रहेंगे और अभी पानी जालना होता है बस पानी जो है दो बर या एक बड़ दे रहें यह अच्छा लगा इसका और साथ में जो है इधर मैं अगर देखों तो गैलिया पूर लाल लाल इस से भरा हुआ है तो गैलिया क्या यह ब्लांस्स से तैयाँ या इसके बल्ब से लगाया था इसका बलब निकालकर करके लगाते हैं आप हाँ जी निकाल करके थोड़ा फैला दिया न हाँ जी जी जिसे एक दिखा बहुत सारे हो जाते हैं हाँ जी उसको अलग अलग करके लगाए तो यह बल्ब जैसे अभी यह पौदे जब तक रहेंगे तो उसके बाद यह बल्ब क्या यही मिट्टी में रह जाएंगे और उसे में यह फूल हाजी मतलब कटिंग से आप इसको तैयर नहीं करते हैं इसको तो उससे भी हो जाते हैं और इसके अलावा मैं अगर यहां पर दिखाऊं तो यहां पर जो है कुछ जर्वेरा है यह देशी वाले जर्वेरा है क्या जैसी है और हीब्रेट है दो इस बार जो है ठंड भी बहुत जदा पड़ी एक महिने से ज्यादा जो है धूप नहीं निकला तो इसमें कुछ खराबी आई थी और गुडल वगर अभी बस खिलना शुरू हो ही रहा है कलिया तो पुरा भरा हुआ हर जगा इसका मतलब एकाद एकाद आना शुरू हो गया है और यह जो फूल है भात चोटे-छोटे पेंजी वाल की वराइटी है तो इस बार चोटे पेंजी ही लगाए है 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 आप फेंजी यह बीज मिला था हम लश्ट में कहा थे वीज उपलब नहीं हुआ वहां पेंपर यह पंत नगरसरी लाए थे हमने कमल नसरी किछ्छ तो वहां से बीज ही लाएते हैं या पौधे लाएते हैं यह रहते हैं यह रह जाते हैं इसके पौधे अपने आप उखते हैं हरसल भीज लाना पड़ता है यह भी अगर मैं यहां पर दिखाओं टो यहां जो है आइस प्लांट लगा रखा है तो यह क्या घर के बीज रखा वो था हैं इसी से यह सूप जा रहे हैं तो इससे जुह भीज थे रहर हैं हाजिए आईजिवे में लगा देंगे तो यह भी हो जाएगा और मेरे कर से यह कटिंग कर दिया था कि अभी तो भरा हुआ इसमें कली एकाद फुल थिल रहे है पिछले साल कहा है इसी साल कहा है इसी साल कहा है तो यह थंड के मोशन में बढ़ नहीं पाया उतना अच्छा अच्छा मुझे लग र विड्विविच में गुडल के पॉदे भी लगा दी है कहीं के आइस प्लांट है और पेंजी अलग-अलग कलर का हो रहा है यहां भी है यह जो है रर जगा बरा हुआ है यह जो चोटी वाली पेंजी ही है बहुत सारे लोग्त इतली फूल भी कहते हैं इसको और एक जो है यहां पर बड़ा मुझे दिख रहा है इसके लाबा यहां क्या है कैलंडूला मुझे लग रहा है यह सब भी क्या बीच से ही लगए वेगे में कैलंडूला के विजों हो जाता है इसका भी बीज बनने तो बहुत आसानी से लग जाते हैं अगर पूरे लाइन में ले चलू आपको यहां भी मुझे दिख रहे हैं यह फूल तो आप छोटे हो गए हैं साइज में यह पहले काफी बड़े हुए होंगे ने यह वह लड्डू गंदा है यह लड्डू गंदे में तो बड़ी कितने खूफशूरा ढंक से खिले हुए है आइस प्लाइं और बड़ी आसानी से बीजों से हो जाते हैं और बिल्कुल यह भी राखी की तरह ही लगता है धनिया वगरत तो आपने खा लिया होगा यहां से काफी अब तो यह बीज बनने लगे हैं इसके और इधर इधर भी म पॉपी बीस काई है चोटी जो सिंगल वराइटी की पॉपी है वह वाले हैं और आगे मैं अगर यहां दिखाओं तो यह तो आप इसका समय खतम हो गया है यह जो फायर बॉल है अब तो यह जो है यह सर्दियों में होता है इसका सीजन तो आप दीरे दीरे यह खत्म होने व पॉधाई नरसरी में मिल गया था और इधर अभी छोटी छोटे कुछ कुछ जो है लगा रहे हैं तो इधर अभी खिले नहीं है तो अभी कोई जिनों के बाद मेरे खाल से यह सब पॉधे फिर चलने लगेंगे अगर घर के अंदर दिखाओं तो देखे दिवार के साथ कित यू है पिंक कलर में हैं और दिवार के साथ बिलकुल बेल के जैसे यह अपने आप दिवार में चड़ गया हाँ जाए तो कि अकसर यह इधर दर लटक जाते हैं और मैंने देख रहा हूं यहां दिवार को ही इसने पकड़ लिया और कोई सहरा नहीं दिया और बहुत हो जाते हैं कापी जादा यह बिल्कुल ब्लैक ब्लैक सा नजर आ रहा है तो अभी तो कली तो बहुत इसमें भरा हुआ है प्लांट में तो इसमें जो है कोई दवाई बगरा का चिड़का करते हैं क्या कीड़ों के लिए एक बार मैंने थोड़ा सा दवाई जाला है इसमें जोरत पड़ते तो डालते हैं लेकिन हमने इस बार क्लोरशी काम चला लिया इसमें गुलाब मुझे दिखाई दे रहा है बहुत अच्छा-च्छा किले हुए हैं इसमें भी कलिया पूरी तरह से भरे हुए सब बड़ी बराइटी के गुलाब है ना यह सब आप नरसरी से ही कर देते हैं बस तुलसी मंच बना हुआ है तुलसी तो आपका बिल्कुल दिखाई दे रहा है कि बचा हुआ है थंड में कैसे बचाया इसको यह चारों तरह आप मैंने खंबे लगाया अच्छा उपर जो है एक पली लगा दिया जैसे दिन में उसको उतार दिया शाम को अच्छा ऐसे करते रहें तो जाके थंड में बस वाया क्योंकि इस बार जो है मोस्टली मर गए तुलसी इस बार थंड बहुत ज्यादा थी आपके हां सही है और यह वही वाली गुलाब है उदर जो है दो पौदल आए थे या कटिंग वगर असे लगाया दो पौदल आए लेकिन दो फोदों में दुनों एक ही कलार का निकल गया यह पीला कलार करके लिए तो फीला खतम अगया तो दुनों यह भी बरे लीज से लाई थे जामनी कलर रहे अभी तो जैसे यह पिंक लग रहा है पूरा अब यह थोड़ा पौदल मुर्जा गया ना फूल अच्छा यह सब छोटी वाली प्रेंची वह लगा दिया और कलांचों कहां से लाए यह वाले किलांचों लाए थे यहां रभी नर्शरी यह वह चाहर रभी नर्शरी यह वहां से लाए थे जबी नरसरी से लाए हैं अलग-अलग कलर के ना इसमें पिंक होंगे वाला रेट था यह पिंक है तो दो पौदे एक लांचो के इसके अलावा अगर मैं इधर ले चलू तो यहां कुंद का जो पौदा है वो भी है यह तो काफी पुराना होगा तीन साल हो गया तीन साल ले ब पूरा खिलता है निया कि बढ़े जैसे हर साल कटाई कर और तो टोड़ा साइट कर दिया फिर यह पूल तो काटना पड़ता है अथा यह पिर फूल सोक करके गिर गया यहां पर यह पोएंटosasia की रिएट है और यह तो काफी जादा राइडगाइट थे नौर्मल पोईटosa से काफी अलग रग रहा है तो बिल्कुल लगे के साथ लगा दिया यह 700 वाइड वुए वाले पैंजीuf personality PR आप जहां जहां जे यह भिए का है।फ का पौदा तो काफी चुटा मुझे नजर आ रहा है। जो भुड़े पहीनी थी वह टोट गया। फूट गा। अब यह फुटगा स्टीर। इस साइड में दिखाएं। तो मुझे लग रहा है यह क्या रईनी गंदा है यह भी और इधर का भी दोनों दो बराइटी का इसके जो पत्ते हैं बिल्कुल लाइनिंग मुझे नजर आ रहा है इधर वाले के पत्ते थोड़े प्लेन है उसके मुकाबले हैं और कुछ-कुछ है पुराने-पुराने जो प इस tuvo का हरसाल करके लगाते हैं थोड़ा कम करते हैं क्या यह आप पुराना परह रहा है इसी गब्लिय में लगाता है는데 पुराने के इसमें भी गोबर की खाट डालते हैं इस साल तोड़ा सा कमजोर लग रहा है मुझे उससाब से और कुछ कटाई चटा इसमें करने की ज़रत है जो सूख गये हैं तो इसमें फिर नहीं तरीके से आ जाएंगे एक बार कोशिश किजएगा तोड़ा सा डिये पी डाल दे और स्ट्रावरी भी आपने लगा दिया हाँ इस साल उसको लगा दिया लगा तो कई साल से हर बार मतलब निकाल करके पौदों को अलग करके लगा तो नहीं हो गया रहा है इसमें अगर दिखाओं तो देखे यह बिलकुल यह खा कौन रहे हैं इसमें जो बीच-बीच में खाया किड़े तो नहीं होगा कोई पक्षी आ रहा है चुखे बगर मुझे लग रहा है कि इस तरिक से नीचे से जागर करके खा रहे हैं तो जो भी रैड हो जाए आप उसको तो लिया कीजिए मतलब हो तो बहुत रहा है इसमें एक एक जीगा पुरा गुच्छा है यह पराल किस तो इसलिए यह पराल आपने बिचा दिया तो यह थर्मकॉल की पेटी में हो रहे हैं दोनों ही और इसके बाद यहां दिखाओं तो कुछ ब्राम्मी भी है यह भी हमेशा साल हो साल यहीं ठीका हो रहता है इसका भी यूज करते होंगे तो पेट के लिए काफी अच्छा होता ह सुबह अगर इसके दो पत्ते खाली पेट तोड़ करके इसको चबा करके खाया जाए और एक ग्लास पानी पी लिया जाए तो ऐसा अगर जेली काम रूटीन बनाते हैं तो पेट हमेशा आपका बिल्कुल रहता है इससे बहुत अच्छी चीज़ है इसके अलावा जो किचन पुरा में है यहां है क्या लेसुन है जार है और बडर जो नीबू है यह तो यह कितने साल पुरहना है इधर जो निवु दिखाई दे रहा है यह कम से कंसे 15 साल भरपूर निवु आते होंगे ज़िए कागजी निवु की वराइटीए कागजी निवु है खुश्बू है इसमें बहुत है इसमें बारा महीने जो है होते रहते हुए उपर मुझे बड़ा बड़ा दिखाई दे रहा है काफी जादा उधर है यहां है और फूलों से पूरा जो पौदा वह भरा हुआ है बहुत ही बड़ी और इधर अगर मैं दिखाऊं तो गात को भी अब पूरा घर में ही लगा हुआ है एक लाई से अब तो तो लिया होगा बहुत सारा बहुत सारा तो दिया पूरा मैं यहां से दिखाऊं लाइन बड़ा हुआ है और भी गोभी बगरा लगा होंगे ना इधर बहुत पर पहले आप तो टूट गया थोड़ा वोद रहेगी फोलगो भी रही गया थोड़ा गाट को भी और यह आपका बीन फली मुली अप फिर लगा दिया मैंने कद्धू और यह क्या करते हैं आपका खीरा और लोकी अच्छा यह यह जो है यहाँ से आप यह सारे बीज हुआ जी यह जो आ आपके लगा दिया और इसी के पूरे पर अ अलग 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 जगा कर देऊंगे नहीं को यहां से सारे गर्मिओं बेल दर जो फॉड़ी है वह लगा दिया है था पर दिखा उँडिए तो थोड़ा सा धन्या भी मुझे नज़र आहा रहा है यह हमने पाकिस्तनी मालता का पोदा लगा दिया यह बस इसमें अगले साल तक पॉदा भी लगा रखें यह पूल आने लग जा इसमें लेकिन अगले शाल इसमें फोदा आई जाएगा अगले सेल हो जाएगा तो इस समय ले ले तो बैटर है एक माल्टा वह हो गया इसको पहता नहीं कुन सा भी रेट है मुझे याद नी आ रहा है यह उसी साल लगाए है और यह एक दिखाए दिरेंए मुझे अम्रूत का हाँ जी हाँ यह भी क्या पंधनेगर का है हाँ यह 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 जो गन्य के जूश में जो निवू पड़ता है गोल वाला अच्छा पिले पिले उसका मुझे नाम याद नहीं रहे कुन से विराटिक आए तो सर आपने पूरा गाजन विजिट कराया खास्तोर से जो गेंदा पूरे जगा में लगा हुआ है उनको देखा और जो भी घर के अंदर जो भी कुछ लगे हुए है किचंद गार्जेन ने सब कुछ विजिट किया इसके बारे में बताया इन सब को दिखाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंको थैंको आप आने का धन्यवाद आप खुवी